दोस्तों स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल इस वीडियो में। यदि आप वर्डप्रेस में अपना कस्टम थीम खुद से क्रिएट किए हुए हैं और धीरे धीरे आप उसमें कोडिंग करते रहे होंगे, जैसे इस प्रकार से मेरी थीम है, मैंने इस तरह से कोडिंग की। यहाँ पे हमारी कुछ थीम की फाइलें हैं, ठीक है, जिसको एक एक करके अपन डाउनलोड करते हैं। हमको एक साथ ही डाउनलोड करना है तो कैसे करेंगे? आप अपने होस्टिंग में जाइए और File Manager को ओपन कीजिए। जैसा कि यहाँ पे है, मेरा थीम यहाँ पे देख सकते होंगे टी के एस पी एल के नाम से बनी हुई है, ठीक है, उसका फोल्डर बना हुआ है। ये आपको मिलेगा जब आप अपना होस्टिंग ऐप ओपन करेंगे, जहाँ से आपने होस्टिंग खरीदी होगी, तो आपको पब्लिक डोमेन में जाना है, पब्लिक एच टी एम एल में। फिर उसके बाद आपको डब्ल्यू पी कंटेंट में जाना है, फिर थीम्स में आपको जाना है और फिर आपकी थीम का जो भी फोल्डर होगा जो आपने धीरे धीरे क्रिएट किया होगा, ठीक है, इसको एक साथ कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। पूरी थीम का फोल्डर फाइल जो भी रहेगा, इस फोल्डर पे आपको राइट क्लिक करना है। इसके अंदर देख सकते होंगे काफ़ी सारी फाइलें हैं, ये फोल्डर बना हुआ है, नीचे फाइल बनी हुई है। खुद से धीरे धीरे मैंने कोडिंग किया हुआ है, देख देख के, यूट्यूब से वीडियो देख के। अब इसको एक साथ डाउनलोड करना है तो अपन मेन फोल्डर में जाएंगे थीम के, जैसे यहाँ पे टी के एस पी एल नाम से मैंने थीम बनाई हुई थी। अब इस पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे कॉम्प्रेस में क्लिक कर देंगे तो आपकी फ़ाइल कॉम्प्रेस हो जाएगी एक या दो सेकंड में, ठीक है। तो देखिए कॉम्प्रेस्ड फाइल इस तरह से यहाँ पे आ चुकी है। अब इस पर अपन को क्लिक करना है ऐसे, और फिर देख सकते हैं कि डाउनलोड का ऑप्शन दे रहा है, डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने जिप फाइल डाउनलोड हो गई है। जब इस जिप फाइल को अपन ओपन करेंगे तो जितने भी फाइलें होंगी सब दिखाई दे जाएंगी। जैसे कि अभी ओपन कर रहा हूँ मैं, अब यहाँ देख सकते हैं जितनी फाइल फोल्डर बनी होगी सब ऑटोमेटिकली आ गई। तो आप इस तरह से अपनी कस्टम थीम को स्टोर कर सकते हैं अपने कंप्यूटर पे। इतने थे इस वीडियो में, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।